नमस्कार, capital TV की स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। लोकसभा चुनाव के लिए वक्त धीरे धीरे रेत की तरह फिसलता जा रहा है। सभी पार्टियों ने अपनी अपनी कमर कस ली है, जिसके बाद चुनावी माहौल भी बन चुका है और चुनाव का बिगुल तो पहले ही बज चुका है। लेकिन चुनावी मौसम में कुछ नेता अपनी भाषा पर नियंत्रण खो देते हैं, जो कुछ भी मुंह में आता है वो बोल देते हैं, जिसके बाद उनकी मुश्किलें बढ़ जाती हैं। लेकिन हैरानी की बात ये भी है कि देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi पर भी अभद्र टिप्पणी करने से पहले पार्टियों के नेता एक बार भी नहीं सोचते हैं और चुनावी मौसम में नेता अपनी जुबान से कुछ भी बोल जाते हैं। अभी हाल में जेल से बाहर आए Aam Admi Party के राज्यसभा सांसद Sanjay Singh भी भाषा पर नियंत्रण खो बैठे और PM Modi पर अभद्र टिप्पणी कर दी। तो चलिए बताते हैं आखिर क्या कुछ है पूरा मामला। देश के सबसे लोकप्रिय प्रधानमंत्री Narendra Modi को विपक्षी नेताओं की ओर से गाली देने का सिलसिला लगातार जारी है। लोकसभा चुनाव के समय ये और तेज हो गया है। अब दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal के करीबी नेता Sanjay Singh ने प्रधानमंत्री मोदी के प्रति अपशब्दों का इस्तेमाल किया है। Aam Admi Party सांसद ने प्रधानमंत्री मोदी को अपशकुनी बताया है। शराब घोटाला मामले में जमानत पर बाहर आने के बाद पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि मोदी जी एक सभा में गए और उन्होंने कहा कि गांव-गांव में कब्रिस्तान होता है तो शमशान भी होना चाहिए। अरे इतने अपशकुनी हैं ये लोग कि उसी के बाद कोरोना की महामारी आ गई और गांव-गांव में शमशान हो गया। आप भी सुनिए क्या कहा है Sanjay Singh ने।
मोदी जी एक सभा में गए, उन्होंने कहा भाइयों और बहनों, अगर गांव-गांव में कब्रिस्तान होता है तो शमशान होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? क्या बोले थे? शमशान होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? अरे इतने अपशकुनी लोग हैं ये लोग। उसी के बाद कोरोना की महामारी आ गई, गांव-गांव में शमशान।
Aam Admi Party के राज्यसभा सांसद Sanjay Singh ने प्रधानमंत्री मोदी के प्रति आपत्तिजनक शब्द का प्रयोग करते हुए उन्हें अपशकुनी बताया। शराब घोटाले में जमानत पर बाहर आए Sanjay Singh ने पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि मोदी जी एक सभा में गए और उन्होंने कहा कि गांव-गांव में कब्रिस्तान होता है तो शमशान भी होना चाहिए। अरे इतने अपशकुनी हैं ये लोग कि उसी के बाद कोरोना की महामारी आ गई और गांव-गांव में शमशान हो गया, जिसके बाद सियासी पारा काफी ज्यादा हाई हो गया है। लेकिन ये हैरानी की बात नहीं है, क्योंकि ये पहली बार नहीं है जब विपक्षी पार्टियों के नेताओं ने PM Modi पर अभद्र टिप्पणी की है। अभी हाल ही में ममता बनर्जी का भी बयान सामने आया था। दरअसल पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने प्रधानमंत्री मोदी के लिए अपमानजनक शब्द का इस्तेमाल किया था।
तृणमूल कांग्रेस की प्रमुख ममता बनर्जी ने अपने भाषण के दौरान राजनीतिक गरिमा को तार तार करते हुए प्रधानमंत्री मोदी को साला जैसे अपशब्द से संबोधित किया। ममता बनर्जी ने कहा कि केंद्र सरकार की ओर से मिलने वाले राशन के पैकेट पर प्रधानमंत्री मोदी की तस्वीर लगी है। मैं भूखी रहकर मरना पसंद करूँगी, मगर साला मोदी की तस्वीर वाले राशन को नहीं खाऊँगी। राष्ट्रीय जनता दल के नेता तेजस्वी यादव ने इंडी अलायंस की लोकतंत्र बचाओ महारैली में कहा, तुम तो धोखेबाज हो, वादा करके भूल जाते हो। रोज रोज मोदी जी ऐसा करोगे, जनता रूठ जाएगी तो हाथ मलोगे। तेजस्वी यादव ने ये भी कहा कि मोदी की गारंटी चाइनीज माल वाली गारंटी है जो सिर्फ चुनाव तक रहेगी। पश्चिम बंगाल की सत्ताधारी तृणमूल कांग्रेस के नेता पीयूष पांडा ने प्रधानमंत्री मोदी की जाति को लेकर बेहद विवादित बयान दिया है। पीयूष पांडा ने कहा, एक तेली का बेटा राम मंदिर का उद्घाटन और पूजा कैसे कर सकता है? Narendra Modi ने अधूरे राम मंदिर का उद्घाटन करके ईर्ष्निंदा की है। ऐसा मैं नहीं बल्कि शंकराचार्यों ने कहा है। मोदी बहुत अहंकारी है, वो तेली समुदाय से है और वो मंदिर का उद्घाटन कर रहे हैं, जबकि ब्राह्मणों को आमंत्रित नहीं किया जा रहा है। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी के बाद राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल किया है। उन्होंने ट्वीट किया है कि डरा हुआ तानाशाह एक मरा हुआ लोकतंत्र बनाना चाहता है। मीडिया समेत सभी संस्थाओं पर कब्जा, पार्टियों को तोड़ना, कंपनियों से हफ्ता वसूली, मुख्य विपक्षी दल का अकाउंट फ्रीज करना भी असुरी शक्ति के लिए कम था, तो अब चुने हुए मुख्यमंत्री की गिरफ्तारी भी आम बात हो गई है। इतना ही नहीं, महाराष्ट्र में 20 मार्च को एक कार्यक्रम में शिवसेना के नेता संजय राउत ने देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi की तुलना औरंगजेब से की। राउत ने अपनी विवादित टिप्पणी में कहा कि लोकसभा चुनाव 2024 में एक बार फिर औरंगजेब की एंट्री हो गई है। उन्होंने कहा कि औरंगजेब सोच वाले लोग दिल्ली से महाराष्ट्र पर चढ़ाई कर रहे हैं। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने एक बार फिर प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ विवादित बयान दिया। राजस्थान के जालौर में एक चुनावी सभा को संबोधित करते हुए सोनिया गांधी के बेटे राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री मोदी को पनौती कहा। क्रिकेट विश्व कप फाइनल मैच में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भारत की हार पर पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के बेटे ने कहा कि अच्छा भला वहाँ हमारे लड़के वर्ल्ड कप जीत जाते, लेकिन पनौती ने हरवा दिया। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने तेलंगाना में पार्टी का घोषणा पत्र जारी करने के बाद प्रधानमंत्री Narendra Modi को लेकर विवादित टिप्पणी की। उन्होंने कहा कि क्या आपके खाते में 15 लाख रुपए आए? क्या किसानों की आय दोगुनी हुई? उन्होंने कहा, मोदी सब झूठ बोलते हैं, लेकिन हम जब ये बोलते हैं तो आप में से चंद लोग गुस्से में आ जाते हैं। आप कहते हैं कि प्रधानमंत्री को ऐसा कैसे बोला? मैं कहता हूं पीएम तो एक तरफ है, यहां बैठा पीएम का बाप भी झूठ बोलने में कम नहीं है।
कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने जोधपुर में कहा कि 2014 में PM Modi ने कहा था कि अगर मेरी सरकार बनी तो देश के बाहर का काला धन हिंदुस्तान वापस लाकर हर किसी की जेब में 15 लाख आएँगे। एक प्रधानमंत्री झूठ नहीं बोलता, तो ये 15 लाख वाली बात कहाँ गई? फिर 2 करोड़ नौकरी सालाना देने की बात करते हैं, अब तक तो 19 करोड़ नौकरी देनी थी, मिली किसी को नौकरी? मैं कहता हूं कि मोदी झूठ बोलते हैं और वे तो झूठों के सरदार हैं। ऐसे झूठ बोलना उनकी आदत है। राष्ट्र प्रवक्ता नीरज मिश्रा ने प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ जहर उगला है। उन्होंने एक न्यूज चैनल में बहस के दौरान प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ अपमानजनक शब्दों का इस्तेमाल किया। उन्होंने कहा कि मोदी जी शायद समझ गए कि उनसे नालायक और निकम्मा कोई भी राजनीतिक कार्यकर्ता इस देश में नहीं है। संघ के उन कार्यकर्ताओं के ऊपर Narendra Modi जी ने सवालिया निशाना खड़ा कर दिया है कि वो इस सरकार की जो भी योजनाएं रहीं उनको लोगों तक नहीं पहुंचा पाए। हरियाणा कांग्रेस अध्यक्ष उदय भान ने प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ अपशब्दों का इस्तेमाल किया है। राहुल गांधी के करीबी उदय भान ने प्रधानमंत्री के साथ हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के खिलाफ भी आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल किया है। कांग्रेस की मोहब्बत की दुकान से जहर उगलते हुए उदय भान ने कहा है कि ऊपर डैश राज कर रहा है, नीचे पांडवा राज कर रहा है। उसने जीते जी अपनी पत्नी को मार दिया और नीचे वालों को पता ही नहीं है क्या होता है घर परिवार चलाना, तो इस तरह का चल रहा है। पश्चिम बंगाल के मुर्शिदाबाद में जिला कांग्रेस कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष और सांसद अधीर रंजन चौधरी ने प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल किया। उन्होंने कहा कि ये मोदी नहीं पागल मोदी है, लोग उन्हें पगला मोदी कहते हैं। न बात करता है न चर्चा करता है, कोई भी फैसले ले रहा है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के बेटे प्रियांक खड़गे ने प्रधानमंत्री मोदी को लेकर विवादित बयान देकर एक और विवाद खड़ा कर दिया है। प्रियांक खड़गे ने प्रधानमंत्री मोदी के लिए कहा है कि दिल्ली में नालायक बेटा बैठा है। 1 मई को कर्नाटक के गुलबर्गा में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए प्रियांक खड़गे ने प्रधानमंत्री मोदी के बारे में कहा कि अगर घर का बेटा नालायक हो तो घर कैसे चलेगा। बंजारा समुदाय की एक रैली को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा, प्रियांक खड़गे ने कहा कि PM Modi ने खुद को बंजारा समुदाय का बेटा बताया है, ऐसे में अगर बेटा नालायक हो तो घर कैसे चलेगा। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने 14 मार्च 2023 को मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में कार्यकर्ता सम्मेलन को संबोधित किया। नोटबंदी और कोरोना में थाली बजाने की घटना का जिक्र करते हुए कहा कि पीएम पढ़ा लिखा नहीं होगा तो कोई भी बेवकूफ बन जाएगा, कम पढ़ा लिखा पीएम होगा तो कोई भी बेवकूफ बना देगा। कोई आकर कहेगा सर आप नोटबंदी कर दो, भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगा। अब अगर कम पढ़ा लिखा पीएम होगा उन्हें समझ नहीं है। नोटबंदी कर दी, क्या भ्रष्टाचार खत्म हो गया? कोई आकर कहेगा कि नोटबंदी कर दो, आतंकवाद खत्म हो जाएगा। क्या हुआ? पूरा देश लाइन में लगा दिया, पूरा देश चौपट हो गया, ना भ्रष्टाचार खत्म हुआ ना आतंकवाद। कोई कहेगा कि सबसे थाली बजवाओ, कोरोना खत्म हो जाएगा। सारे देश से थाली बजवा दी। इसलिए मैं कह रहा हूं कि देश के पीएम को पढ़ा लिखा होना चाहिए। यानी कुल मिलाकर विपक्षी पार्टियों के नेताओं ने PM Modi का अपमान करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। लेकिन इस बार खुद राज्यसभा सांसद ने PM Modi पर ऐसी टिप्पणी की है जिसके बाद सियासी बवाल मच गया है। आपका क्या मानना है, कमेंट करके हमें अपनी राय जरूर बताएं। तब तक के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।